नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel Invest World में। साथियों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे mutual fund की जो अक्टूबर 1996 में यानी कि अक्टूबर 1996 में शुरू किया गया था। और दोस्तों, इस mutual fund की सबसे अच्छी खास बात यह है कि इस mutual fund ने अपना C A G R compound annual growth rate 19% का अभी तक यहाँ पर बनाकर दिया है। देखिए दोस्तों, अगर आप इस mutual fund में एक लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट करते, एक एस I P करते, तो जो आपकी वैल्यू है पैसे की जो अभी तक इन्वेस्ट होती वो लगभग लगभग साढ़े तैंतीस लाख रुपए की होती, और जो आपके पैसे की वैल्यू अभी जो बनकर तैयार हो जाती वो लगभग लगभग आठ करोड़ रुपए से भी ऊपर की यहाँ पर आपकी जो पैसे की वैल्यू है वो यहाँ पर बनकर तैयार हो जाती। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे इस mutual fund का पूरा एक ओवरव्यू जानेंगे, साथ ही साथ जानेंगे कैसी इसकी पास्ट की परफॉर्मेंस और कितना बेहतर अगर आप अभी से इस mutual fund में इन्वेस्ट करते हैं तो आपके लिए आपके फाइनेंशियल गोल्स को अचीव करने में ये mutual fund आपकी मदद कर सकता है। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं अपनी इस वीडियो को। देखिए दोस्तों, वीडियो को आप बहुत ही ध्यान से देखिएगा और अंत तक हमारे साथ बने रहिएगा। इस वीडियो का पर्पस बनाने का यही है कि आपको इस इन्वेस्टमेंट प्लान को काफ़ी आसान और सरल भाषा में समझाया जा सके। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं अपनी इस वीडियो को। देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम यहाँ पर अपने टॉपिक का नाम लिख लेते हैं जो कि रहेगा HDFC top 100 fund. दोस्तों, बात करते हैं यहाँ पर इसके थोड़े एनालिसिस की। सबसे पहले बात करेंगे इसके फंड साइज की, जो कि हमें यहाँ पर देखने को मिलता है double three four double eight C R का। देखिए दोस्तों, अगर बात करें किसी भी mutual fund के फंड साइज की तो वो हमें यहाँ पर बताता है कि लोगों द्वारा अभी तक उस mutual fund में कितनी इन्वेस्टमेंट हो चुकी है। अगर बात करें एक्सपेंस रेशो की तो वो हमें यहाँ पर 1.04% का देखने को मिलता है। देखिए दोस्तों, ये वो खर्चे होते हैं जो किसी भी फंड मैनेजर द्वारा उस फंड को मैनेज करने के लिए, चलाने के लिए लिए जाते हैं। ये जितना कम रहेगा उतना फ़ायदा आपको उस mutual fund में होगा। अगर बात करें एग्जिट लोड की तो वो हमें यहाँ पर 1% का देखने को मिलता है। देखिए दोस्तों, अगर आप एक साल से पहले अपने पैसे को विड्रॉल करते हैं तो यहाँ पर आपको एग्जिट लोड का चार्ज देना होगा। अब दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं मिनिमम एसआईपी इन्वेस्टमेंट की, जो कि हमें यहाँ पर देखने को मिलती है मात्र पाँच सौ रुपये की। अगर बात करें लमसम अमाउंट की तो मिनिमम लमसम अमाउंट हमें यहाँ पर एक हज़ार रुपये की देखने को मिलती है। दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर इस mutual fund के मार्केट कैप की। तो देखिए दोस्तों, अगर हम यहाँ पर बात करें इस mutual fund के मार्केट कैप की तो मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट हमें लार्ज कैप कैटेगरी में देखने को मिलता है, जो कि रहेगा 97.71% का। बात करें अगर मिड कैप की तो यहाँ पर हमें इन्वेस्टमेंट देखने को मिलता है 1.83 परसेंट का। स्मॉल कैप में हमें यहाँ पर कोई भी इन्वेस्टमेंट देखने को नहीं मिलता है। देखिए दोस्तों, अगर मैं बात करूं इन कैटेगरीज की तो सेबी द्वारा निर्धारित नियमों के अनुसार मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से जिन कंपनीज की रैंकिंग वन से लेकर हंड्रेड तक होती है, यानी कि इंडिया की टॉप हंड्रेड कंपनीज जो हैं सभी लार्ज कैप कैटेगरी में आती हैं, और ऐसी कंपनीज जिनकी रैंकिंग 101 से लेकर 250 तक होती है वो सभी जो है मिड कैप कैटेगरी में आती हैं। बाकी की कंपनीज जिनकी रैंकिंग 251 से लेकर 500 तक होती है वो सभी जो है स्मॉल कैप कैटेगरी में आती हैं। तो देखिए यहाँ पर आपको जो आपका मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट है वो लार्ज कैप कंपनीज में देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आपको जो इन्वेस्टमेंट है वो एक सेफ साइड होता हुआ नजर आएगा। अब दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं इस mutual fund के टॉप सेक्टर्स के बारे में। तो financial, energy, consumer staples, technology, construction जैसे हमें यहाँ पर इस mutual fund के टॉप सेक्टर्स देखने को मिलते हैं। अगर मैं बात करूँ टॉप होल्डिंग्स की तो ICICI bank, HDFC bank, Reliance Industries, NTPC, Bharti Airtel, Infosys, Axis bank, Coal India, ITC, Kotak Mahindra, Tata Consultancy, Tata Motors, काफ़ी शानदार हमें यहाँ पर इस mutual fund की टॉप होल्डिंग्स भी देखने को मिलती हैं। दोस्तों अब हम यहाँ पर बात करते हैं इस mutual fund के पास्ट के टेन ईयर के रिटर्न्स की। तो देखिए वो हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं 17.30% के। काफ़ी शानदार हमें यहाँ पर पास्ट के टेन ईयर्स भी इस mutual fund के देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों ये था इस mutual fund का पूरा एक ओवरव्यू। अब हम यहाँ पर बात करते हैं इन्वेस्टमेंट की, कि अगर आप इस mutual fund में एसआईपी या लमसम अमाउंट अपना इन्वेस्ट करते हैं तो फ्यूचर में आपके फाइनेंशियल गोल्स को अचीव करने में ये mutual fund आपकी कितनी मदद कर सकता है। तो चलिए अब यहाँ पर बात करते हैं इन्वेस्टमेंट की। देखिए दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पर हम लेकर चलेंगे एसआईपी का अमाउंट, जो कि हम यहाँ पर लेकर चलेंगे चार हज़ार रुपये की। बात करें अगर इन्वेस्टमेंट पीरियड की तो वो हम यहाँ पर ट्वेंटी ईयर्स का लेकर चलेंगे। बात करें अगर रिटर्न्स की तो देखिए रिटर्न्स हम यहाँ पर सत्रह परसेंट के लेकर मैं यहाँ पर रिटर्न चलूँगा। देखिए दोस्तों, रिटर्न्स की हमें यहाँ पर कोई गारंटी नहीं मिलती, क्योंकि म्यूचुअल फंड्स में रिटर्न्स की गारंटी इसलिए नहीं होती क्योंकि जो म्यूचुअल फंड्स के रिटर्न्स हैं वो अभी आपको जो सत्रह परसेंट के देखने को मिल रहे हैं, हो सकता है भविष्य में आपको कम ज़्यादा देखने को मिले। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर रिटर्न्स की कोई फिक्स गारंटी नहीं है कि आपको जो रिटर्न्स अभी देखने को मिल रहे हैं आगे भी यही देखने को मिले। फिर भी हम यहाँ पर एक जो है रीजनेबल रिटर्न लेकर चलेंगे, जो कि हम यहाँ पर सत्रह परसेंट के लेकर चलेंगे। तो देखिए दोस्तों, अगर हम यहाँ पर कैलकुलेट करें तो जो यहाँ पर हमें वैल्यू देखने को मिलेगी, देखिए दोस्तों हमने यहाँ पर इन्वेस्टमेंट का जो पीरियड लिया था वो हमने यहाँ पर ट्वेंटी इयर्स का लेकर चले थे। तो देखिए दोस्तों, अगर 20 सालों में आप चार हज़ार रुपये के S I P इस mutual fund में करते हैं तो ये वैल्यू यहाँ पर बढ़कर हो जाएगी 80.9 लाख रुपीस की। वहीं दोस्तों 20 की जगह आप 22 सालों के लिए इस इन्वेस्टमेंट को करते हैं तो ये वैल्यू बढ़कर हो जाएगी एक करोड़ दस लाख रुपए तक की। वहीं अगर 22 की जगह आप तीन साल और बढ़ा दें, मान लीजिए 25 सालों के लिए अपनी इस इन्वेस्टमेंट को करें, तो ये वैल्यू बढ़कर हो जाएगी एक करोड़ नब्बे लाख रुपए तक की। जी हाँ दोस्तों, यही खासियत है कंपाउंडिंग की और यही ताकत है लॉन्ग टाइम इन्वेस्टमेंट की। अगर आप लंबे समय के लिए अपनी इस इन्वेस्टमेंट को करेंगे तो फ्यूचर में आपको एक बैलेंस में रिटर्न्स भी मिलेंगे और एक अच्छी खासी रकम आप अपने भविष्य के लिए वहाँ से बना पाएंगे।
दोस्तों, अब यहाँ पर बात करते हैं हम लमसम की। अगर आप इस mutual fund में अपना लमसम भी करते हैं तो फ्यूचर में आपकी जो लमसम की अमाउंट है वो आपको कैसी देखने को मिलेगी। देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो हम लमसम का अमाउंट है वो हम यहाँ पर लेकर चलेंगे दो लाख रुपए का। बात करें रिटर्न्स की, रिटर्न्स हम यहाँ पर सत्रह परसेंट के लेकर चलेंगे। टाइम हम यहाँ पर पच्चीस सालों का लेकर चलेंगे। तो देखिए दोस्तों, जो यहाँ पर आपके पैसे की वैल्यू बनेगी वो यहाँ पर लगभग लगभग एक करोड़ रुपए तक की आपके पैसे की वैल्यू यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। जी हाँ दोस्तों, देखिए जो दो लाख रुपए हैं आपके, अगर आप इस mutual fund में इन्वेस्ट करते हैं तो उसकी वैल्यू आने वाले भविष्य में लगभग लगभग एक करोड़ रुपए तक की आपको देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ वीडियो से आपको काफ़ी हेल्प हुई होगी, वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रही होगी। देखिए दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे, हमारा काम अच्छा लगे तो हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आप लोगों का भी कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है, किसी तरह कोई पोर्टफोलियो एनालिसिस है जो कि आप हमारे चैनल पर चाहते हैं तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। बाकी दोस्तों, ये कोई रिकमेंडेशन वीडियो नहीं है, एजुकेशनल पर्पज़ वीडियो आपके लिए बनाई गई है। किसी भी तरह की इन्वेस्टमेंट से जुड़ी हुई एडवाइस ये वीडियो नहीं देता है। बाकी दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।